दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कलर्स टीवी पर चल रहा Barrister Babu एक बार फिर से नया रंग लेने जा रहा है। 8 साल के लंबे लीप के बाद बोन्दिता और अनिरुद्ध दोनों ही आपको नए रूप में दिखाई देने वाले हैं। Barrister Babu की बोन्दिता जल्द ही जिंदगी का नया अध्याय शुरू करने वाली है। इस नई कहानी की शुरुआत से पहले बोन्दिता अपनी ठाकुर मां के चंगुल से बाहर आने के लिए जद्दोजहद कर रही है। वहीं अनिरुद्ध भी हर हाल में अपनी बोन्दिता के साथ खड़ा नजर आ रहा है। अनिरुद्ध को ये बात अच्छे से पता है कि ठाकुर माँ बोन्दिता की जिंदगी बर्बाद करना चाहती है। Barrister Babu में अब तक आपने देखा कि ठाकुर माँ जबरदस्ती बोन्दिता की शादी एक बूढ़े आदमी से करवाने की कोशिश करती है। शादी टूटने के बाद ठाकुर माँ शुद्धिकरण के बहाने बोन्दिता को एक खंडर में भेज देती है। बोन्दिता का पीछा करते हुए अनिरुद्ध भी जंगल में बने इस खंडर में पहुंच जाता है। आते ही अनिरुद्ध सबसे पहले बोन्दिता को होश में लाने की कोशिश करता है। इस बीच अनिरुद्ध का सामना चीते के साथ हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे में अनिरुद्ध अपनी बोन्दिता की जान बचाता है। इसी बीच बोन्दिता को होश भी आ जाता है। अनिरुद्ध चाहता है कि बोन्दिता हर हाल में ठाकुर माँ से दूर हो जाए। इसी बीच सीरियल Barrister Babu में कुछ ऐसा होने वाला है जिसकी वजह से अनिरुद्ध जेल की सलाखों के पीछे पहुंच जाएगा। आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अनिरुद्ध बोन्दिता की जान बचाते बचाते जेल पहुंच जाएंगे, वो भी ठाकुर मां की वजह से। Barrister Babu के आने वाले एपिसोड में आप ये सब देखने वाले हैं कि दिन निकलते ही Thakur Maa Bondita की तलाश में निकल जाएंगी। वहीं दूसरी तरफ बोन्दिता के ठीक होते ही अनिरुद्ध कलकत्ता के लिए रवाना भी हो जाएंगे। इस बीच बोन्दिता अनिरुद्ध से माफी भी मांगेंगी, लेकिन ठाकुर मां अनिरुद्ध और बोन्दिता को एक साथ देख कहां सकती है। इन दोनों को अलग करने के लिए एक बार फिर से नई चाल चलती नजर आएंगी ठाकुर मां।